चात्रनेता जैराम हतों ने रविवार को एक नए राजनेतिक पार्थी बनाने की घोशना कर दी है उस पार्थी का नाम जहारखंडी भाशा खतियान संखर्ष समिकी रखा गया है वहीं इस पार्थी का चिन्ह टाइगर रखा गया है जैराम पार्टी के नए अध्यक्ष बने है। नई पार्टी की घोश्णा के साथ उन्होंने जातर के सभी लोकसभा और वधार सभा चिनाव लड़ने का भी ऐलान कर दिया है। साथ ही कहा है कि जब तक 932 का खतियान लागू नहीं हो जाता तब तक वह चुप नहीं बैठेंगे। में रविवार बल्यपुर की हवाई पट्री मैदान में राज्यस तरिया अधिवेशन में सर्वसमत्ती के साथ जेबी के से सगतन का फैसला लिया गया। 2024 के लोग सभाईवं वधान सभा की सभी सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए सर्व समती से जेबी की SS पार्टी बनाई गई है भीशन गर्मी के बावजूद राज्जी के विवन हिस्सों से बड़ी संख्या में यूवा और अन्य लोग इस अधिवेशन का हिस्सा बनने के लिए पहुँचे थे अधिवेशन को संबोधत करते वे छात्र नेता जैराम महतो ने कहा कि शहीदों के अर्मानों का ज्ञारखंड नहीं बन पाया है ज्ञारखंड के लिए ज्ञारखंडियों ने कुर्बानी दी है बाहर के लोग यहां आकर राज कर रहे हैं जिसको अपना समझ कर राजकाज सौपा पुरे ज्ञारखंड की जनता को उन्होंने निराश कर दिया है संप्रदाइवाद पुचिवाद के रासे ज्ञारखंड की जनता को बर्गलाया जा रहा है जब तक 1932 का खत्यान लागूर नहीं हो जाता तब तक यह पार्टी चुपचाप नहीं बैठेगी प्रभातकाबर.com विश्वास वही रफदार नहीं